मूवी स्टार्ट होती है तो हम एक लड़की को देखते हैं जो कि एक जगा पर बैट कर अपनी दोस्त का इंतसार कर रही होती है कि इतनी देर में वो देखती है कि वहाँ पर बहुत ही प्यारे पिंक कलर के शूस पड़े हुए हैं उसे वो बहुत अच्छे लिगते हैं और जैसे ही वो उनको उठाने के लिए आगे भरती है तो कोई और लरकी उन शूस को उठा कर वहां से चली जाती है वो उन शूस को पहन कर आगे भिरने लगती है और थोड़ा ही आगे पहुंच कर वो देखती है कि उसे कुछ अजीव फिल हो रहा था और इसे के साथ उसके पाउं कर जाते हैं ये सीन बहुत ही साथा पेंफुल है अब मूवी का सीन चेंज होता है और हम एक लेटी संजे को देखते है उसके एक चोटी इसी बेटी होती है और वो अपने हस्बेंट से अलैदा हो गई थी क्योंके उन दोनों का रिलेशन कुछ ज्यादा अच्या नहीं था अब संजे और उसकी बेटी एक पुराने से अपार्टमेंट में शिफ्ट हो जाते है वो जगह बहुत संसान थी और वहां पर कोई भी नहीं रहता था सिवाए एक बूरी ओरत के लोगों का कहना था कि इस जगह पर ठूट रहते हैं क्योंके इस अपार्टमेंट में अजीब औ गरीब चीज़े होती थी जैसे के लाइट अपने आप ओन ओफ हो जाती थी और अजीब अजीब आवाज से आती थी लेकिन संजे का यहां पर रहना उसकी मश्बूरी थी क्योंके उसकी पास इतने पैसे नहीं थे के वो कहीं और घर ले सके वो जब अपने रूम में जाती है तो देखती है के वहां का समान काफी खराब है और वहां पर सब चीज़ों को रिपेर होने की जरूरत है संजी सोचती है कि मैं देर ना करते हुए खुद ही रिपेरिंग स्टार्ट कर दूँ तो वो एक बल्ब को ठीक करने लगती है लेकिन तभी बल्ब में ब्लास्ट होता है और एक चिंगारी उसकी आंख में लग जाती है फिर वो अपने एक दोस्ट के पास जाती है जो के डॉक्टर थी और यहां हमें पता चलता है कि सुन्जे खुद भी एक डॉक्टर है और उसका क्लीनिक अभी बन रहा है यानि अंडर कंस्ट्रक्शन है फिर हम देखते हैं कि सुन्जे स्टेशन पर घर जाने के लिए वेट कर रही होती है और उसे वही सेम शूस नजर आते है वो पिंग शूस देखने में बहुत प्यारे थे सुन्जे इदर उते देखती है कि क्या इन शूस का मालिक तो नहीं खड़ा वरना मैं यह से लोटा दूँ लेकिन देखने पर उसे कोई भी नजर नहीं आता और साइट पर खड़ी एक कोई लड़की उसको देखकर काफी जैलिस हो रही थी सुन्जे को लगता है कि शायद वो ठकी होई है इसलिए उसे इस तरह के विशन्स आ रहे है तो वो इस बात को एग्णोर कर देती है और तब ही उसकी बेटी वहाँ पर आती है वो कहती है कि मॉम मुझे भी ये शूस ट्राइ करने दें कितने प्यारे हैं तो उसकी मॉम उसे मना कर देती है कि नहीं पिल्कुल भी नहीं अगले दिन सुन्जे अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने के बाद उस चका पर जाती है जहां पर उसका क्लीनिक बेंड रहा था और वहाँ पर उसे एक लड़का मिलता है जो कि कंस्ट्रक्शन का सारा काम चेक कर रहा था सुन्जे उसे कहती है कि तुम सारा दिन यहां पर काम करते हो तो आज राद हमारे घर डिनर पर आना और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सुन्जे की बेटी अपने मॉम के घर ना होने के विज़ा से उन शूस को पहन कर ट्राइ करती है वो शूस उसके साइस से बहुत बड़े थे लेकिन यहां पर एक अजीब बात हमें ये देखने को मिलती है कि वो शूस बिलकल उसके साइस के हो जाते हैं और फिर उससे भी वही विज़न जाने लगते हैं अब हम देखते हैं कि वो लड़का जब सुन्जे के घर डिनर पर आता है तो सुन्जे की बेटी बहुत खुसा होती है और कहती है कि ये कौन है और अब मेरे बाबा के साथ क्यू नहीं रहती ही, आप का उनसे क्या मसला है तो सुनचे को काफे गुस्सा आ जाता है और वो उसे वोह से जाने के लिए गहती है अपनी बेटी के जाने के बाद, वो उस लड़के को बताती है कि मेरी मेरे हस्बेंट के साथ separation हो गई है जिससे ही रोकने के लिए वो उसे पकरती उसके पाउं कर जाते थे संजे इन वीशन से बहुत परिशान होती है अब उसे एकीन हो चूँगा था कि इन शोस के साथ कोई न कोई चीज सरूर चोरी हुई है अब जब भी उसकी बेटी उन शोसको तो वो उसे मना कर देती थी और फिर हम सुनज़े कि उसा डॉक्टर दोस्ट को देखते हैं वो उसके घर आती है और जैसे ही उसकी नजर उन्शूस पर परती है तो वो भी उन्शूस को देखकर नमराईस हो جाती है यानि उसे भी वो शूस बहुत अच्छे लगेती जैसे ही ये सुन्ज़ थोड़ा दूर जाती है तो वो उन शूस को चुरा कर भाग जाती है ना जाने उन शूस में ऐसा क्या था कि एक दोस्त दूसरी दोस्त की चीज चुरी करने पर भी मश्बूर हो गई और जैसे ही वो शूस लेकर बाहर जा रही होती है तो उसे लगता है जैसे उसका कोई पीछा कर रहा है और तभी कोई पीछे से उसके फेस पर हाथ रख लेता है और उसकी आंखे बाहर निकाल देता है और उससे सोर से धका देता है जिसकी वज़ा से वो एक शीशे में जाकर लगती है और वो शीशा तोट जाता है जिसकी वज़ा से उसकी भी डेथ हो जाती है और उन शूस की वज़ा से उसके पाउं भी कट जाते हैं और तब ही हम देखते हैं कि वो पिंक शूस वहां से खाइब हो जाते हैं जब पुलीस को इस बारे में पता चलता है, तो वो उसकी dead body अपने साथ ले आते हैं, और उसकी दोस सुन्जे से investigation करते हैं, क्योंकि वो आखरी बार उसी के घर आई थी, पुलीस इसको murder case समझ रही थी, और सुन्जे जब वहाँ जाकर देखती है, तो वहाँ पर कुछ pictures होती है, जिसे देखकर उसे पता चलता है, कि इस तरह से तो पहले में बहुत सारी लड़कियों की dead हो चुकी है, ये सब देखकर उसे कुछ समझ नहीं आता कि ये क्या हो रहा है, तो वो खबराते हुए अपने घर आ जाती है, और जब अपनी बेटी के पास जाती है, तो देखती है कि उसके पास वही pink shoes है, वो बहुत हरान होती है, क्योंकि ये shoes तो उसके दोस ले गई थी, तो अब ये यहाँ कैसे आए, वो खुसे से पनी बेटी के पास जाती है, और वो shoes लेकर dustbin में भैंक देती है, क्योंकि अब वो नहीं जाती थी, कि इन shoes की बज़ा से, जो कि सिर्फ उसको पसंद है, किसी की भी जान जाए, लेकिन जब वो वापिस room में आती है, तो देखती है कि उसकी बेटी ने वही shoes पहने हुए है, ये देखकर वो काफी जादा डर जाती है, और इसे वक्ति उसकी बेटी के पाउं से खून आने लगता है, ये देखने पर सुन्जे भी होश हो जाती है, और जब उसकी आंग खुलती है, तो वो देखती है कि वो और उसकी बेटी एक hospital में है, और वो देखती है कि उसके हाथ में वही pink shoes है, वहाँ पे वो लड़का भी था जो उसके cleaning पर काम करवा रहा था, वो उसे उपर terrace पर ले जाता है, और उसे बताता है कि मुझे 60 साल पुरानी एक picture मिली है, जिसमे एक लड़की ने सेम ऐसे shoes पकड़े हुए है, सुनजे इन shoes के बारे में अब और जानना चाहती थी, तो वो उस लड़के के साथ इन shoes के बारे में पता करने चली जाती है, वो सोचती है कि उसके apartment में जो बुरी ओरत रहती है, शायद उसे कुछ इन पुराने shoes के बारे में पता हो, क्योंकि जब उस बुरी ओरत ने उसके हाथ में वो pink shoes देखे थे, तो उसने उससे कहा था कि इसको भैंग दो, और ऐसे लगता था जैसे उन shoes से उसको डर लग रहा है, आप वो दोनों उस बुरी ओरत के पास जाते हैं, वो दोनों उससे पूछने लगते हैं, लेकिन वो काफ़े डिरी हुई होती है, और कुछ भी नहीं बताती, वो दोनों उससे रिक्वेस्ट करते हैं, तो वो कुछ बोलना स्टार्ट होती है, वो बताती है कि जब वो यंग थी, तो वो एक लड़की ओकी के घर काम किया करती थी, वो लड़की डांसर थी, वो एक लड़की से नफरत किया करती थी, क्यूंकि उससे बहुत जैलिस फिल करती थी, उस लड़की का नाम गाइको था, और उसका दोस्त उसका बहुत ख्याल रखा करता था, यही वज़ा थी कि ऑपकी उससे जैलिस थी, एक दिन, एक दिन उस लड़के ने गाइको को वही पिंक शूस किफ्ट किये, जिसे देखकर उस डांसर के दिल में भी ये बात आई, कि उससे भी वैसे ही शूस चाहिए, और उसने गाइको के फ्रेंड को अपने जाल में भसाना शूरू कर दिया, और वो उसकी बातों में भी आगया, लेकिन एक दिन गाइको ने उन दोनों को एक साथ देख लिया, जिसके बाद वो वहाँ से चली की, लेकिन उसका दोस्त उसकी पीछे उसे मनाने आया, और जब डैंसर ने ये देखा, तो भी उसे बहुत घुसा आया, कि ये अभी भी उसी से प्यार करता है, और उसने घुसे में गाइको को मार दिया, और उसके दोनों पाउओं को भी कार दिया, और फिर उन पिंक शूस को पकर कर सोर सोर से हसने लगी, और गाइको का दोस्त भी उसके साथ शामिल था, उस दिन ये ओर लेड़ी भी वहीं पर थी, और सब कुछ देख रही थी, लेकिन ये दोनों नहीं जानते थे, कि वो भी वहाँ पर है, और फिर हम उस डैंसर को, और गाइको के दोस्त को प्राइडिल ड्रेस में देखते हैं, यानि वो दोनों शादी कर रहे थे, और उस डैंसर ने वही पिंग शूस पहने हुए थे, कि तब ही गाइको की सोल वहाँ पर आती है, और उन दोनों को मार देती है, और अब वो यही करना चाहती थी, कि जो भी उसके पिंग शूस को हाथ लगाएगा, कि हो सकता है कि गाइको अब हमें तंग ना करे, क्यूंकि अब हमने तो उसके पिंग शूस में वापिस कर दिया है, अब हम देखते हैं कि सुन्जे उसी लड़के को पसंद करने लगी थी, जो उसकी क्लिनिक साइट पर होता था, और वो उसे मिलने के लिए जाती है, लेकिन उसे पता चलता है कि वो लड़का इससे नफरत करने लगा है, क्योंकि वो सब कुछ सच जान गया है, और ये सच उसे सुन्जे की बेटी नहीं बताया है, कि मॉम की कभी मेरे फादर से सेप्रेशन हुई ही नहीं, बलके उन्होंने उनको मारा है, जैसे ही उसे पता चलता है, वो घुस्से से आग पगोला हो जाती है, और उसका पस नहीं चलता कि वो अपने ही बेटी को मारते, और वो करती भी है ऐसा, वो उपनी बेटी को मारने के लिए आगे भरती है, लेकिन उसकी बेटी बिच्टी बचाते वहां से भाग जाती है और एक स्टेशन पर आ जाती है लेकिन सुन्जे भी वहां पर आ जाती है और उपनी बेटी को मारने ही वाली होती है कि उसे एसास होता है कि ये वो खुद नहीं है जो अपनी बीटी को मारना चाहती है बलके काईको है जो कि इस चोटी बिच्ची को मारना चाहती है क्योंकि उसने कई बार जो उसके शोटी बिच्ची के हाथ में फिर से वही बिंग शोज आ जाती है यहां पर सुन्जे काफी डर जाती है और काईको से खबरा कर कहने लगती है कि हमने तो तुम्हारी मदद की है तुम्हारे पिंग शूस तुम्हें वापस दे कर तो फिर तुम हमारे साथ ऐसा क्यूं कर रही हो और तब ही उसके सामने काईको की सौल आ जाती है जो कि बहुत ज़्यादा खौफनाथ थी वो उसे बताती है कि तुम में ओकी है यानि तुम पहले ओकी हुआ करती थी वही डांसर और इसे लिए ही वो पूरी औरत पी उससे डरा करती थी और काईको से बताती है कि तुम ही हो जिसने अपने हस्पेंट, अपनी दोस्त और उस लड़के को मारा और अब तुम ही अपनी बेटी को मारने जा रही हो यानि ये गाईको नहीं थी बलके वही डांसर थी जिसकी जैलेसी इतनी भड़ गई थी कि अब वो लोगों को मारने पर उतर आई थी और इसी के साथ मुवी एंड हो जाती है थैंक्यू फॉर वाच्चो